Hello my dear students and my dear viewer, मैं लक्ष्य अकेडमी का डायरेक्टर Vkumar एक बार फिर आप सभी के समक्ष प्रस्तुत हूँ इंडियन पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर, जो अक्सर प्रतियोगिता परीक्षा में आया है और आगे भी आने की संभावना है। आइए शुरुआत करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? इसे आप स्टार मार्क क्वेश्चन में रख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप थोड़ा भी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करते होंगे तो आपको इसका आंसर पता होगा, बी आर अंबेडकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे आप स्टार मार्क क्वेश्चन के श्रेणी में रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो इसका सही जवाब है 26 जनवरी 1950 को। जबकि संविधान लिखकर तैयार किया जा चुका था उन्नीस सौ उनचास में, लेकिन लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। ये फोटो ऑप्शन पे ही आ गया था। ये तब की फ़ोटो है जब बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ था और वे लोग हम लोगों के लिए कुछ गिफ्ट लाए थे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, भारतीय संविधान कितने भाग में बांटा गया है? तो इसका सही आंसर होगा 22 भाग। क्लियर? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फिर से इस क्वेश्चन को देख लीजिए, भारतीय संविधान कितने अध्याय या भाग में विभाजित किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 22 भाग। जैसा कि आप जानते हैं हमारे संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 12 अनुसूची और 22 भाग का वर्णन किया गया है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर फोर, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, 12। जैसा कि अभी जस्ट पहले मैंने कहा, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 12 अनुसूची और 22 भाग। क्वेश्चन नंबर फाइव देखा जाए, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो जब हमारा संविधान तैयार हुआ था वर्ष 1950 में लागू किया गया था, उस समय सिर्फ आठ अनुसूचियों का समावेश किया गया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो इसका सही जवाब होगा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूची और 22 भाग का वर्णन किया गया है। किसी किसी किताब में आपको 25 भाग भी कहा जा सकता है। 22 भाग को ही 23, 24, 25 में बांटा गया था, लेकिन एनसीईआरटी 22 भाग आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, इसी का एक विशेष है, भारतीय संविधान में 22, भारतीय संविधान में 22 भागों में विभाजित है तथा इसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद एवं 12 अनुसूचियों का समावेश किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार प्रदान करता है? तो हमारा जो मौलिक अधिकार है वह 12 से 35 तक है, इसके द्वारा हमें मूल अधिकार संविधान के द्वारा मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता की उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण को निषेध करता है? इसका सही जवाब है अनुच्छेद नंबर 17। अस्पृश्यता क्या है? तो छुआछूत, भेदभाव ये सब नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद नंबर 57 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ज़्यादातर जो परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो राष्ट्रपति से ही संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? तो ऑप्शन नंबर पहला है अनुच्छेद 19, बहुत ही इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 19। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? यह भी क्वेश्चन आप बहुत बार प्रतियोगिता परीक्षा में देखे होंगे। इसका सही आंसर है अनुच्छेद 19 ए या 19 क बोल सकते हैं और इसे पढ़ा जाता है 19 क्लाउज 1। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो सही आंसर है अनुच्छेद नंबर 24। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, सही जवाब बताइए। तब तक बगल में आप जो ये किताब देख रहे हैं ये लक्ष्य एकेडमी का किताब है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और इसका आंसर नंबर बी था। इस किताब में आपको हर एक लेसन से 125 क्वेश्चन का समावेश दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन इसमें दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रावधान के बारे में उल्लेख किया गया है? सही जवाब है अनुच्छेद नंबर 61। अनुच्छेद नंबर 61 के द्वारा भारत को उसके पद, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? अनुच्छेद नंबर 75। नेक्स्ट क्वेश्चन, धन विधेयक भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? धन विधेयक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुच्छेद नंबर 110। देखिए इसमें 50 क्वेश्चन हम लोग पूरा करेंगे और 50 का 50 बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 18, 18 नंबर, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद नंबर 123 यानी कि 123। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद एवं राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों व कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अनुच्छेद नंबर 245।
बार बार एक्चुअली क्या है कि इसमें सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट बोलने का मतलब यह है कि सारा आप याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 20, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद नंबर 249। और ये बगल में हम लोग के यहाँ से बहुत सारा स्टूडेंट, लगभग 10 स्टूडेंट क्वालिफाई किया था, तो अखबार में हम लोग का आया था, वही अखबार का कटिंग इसमें ऐड कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो अनुच्छेद नंबर 253, अनुच्छेद नंबर 253। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, हाँ, बढ़िया से इस क्वेश्चन को देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का प्रावधान करता है? अखिल भारतीय सेवा का मतलब जैसे यूपीएससी ये सब, तो ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद नंबर 312। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो अनुच्छेद नंबर 324। चार ऑप्शन आपको दिया तो गया है, लेकिन जो सही आंसर है आप उसे ही हिट करें, उसे ही देखें, नहीं तो बाकी भी याद रह जाता है कभी-कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 338 एवं 338 ए। क्लियर? इसे हम लोग 338 क्लाउज ए भी कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, भारत में बाहरी आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके अंतर्गत की गई है? तो भारत में राष्ट्रीय आपात की घोषणा अनुच्छेद नंबर 352 के अंतर्गत होती है। पूरे देश में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। और अगर ये ऑप्शन 356 जो आप पहला वाला देख रहे हैं, इसमें राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगता है, और ऑप्शन नंबर सी जो 360 है ये वित्तीय आपात का होता है, जो आगे क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों में संवैधानिक तंत्र के असफल होने की स्थिति में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान करता है? तो यहाँ पर देखिए, राज्यों में, राज्यों में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान राष्ट्रपति अपने, अ, अनुयायी राज्यपाल के माध्यम से उस राज्य की शासन व्यवस्था देखता है, अनुच्छेद नंबर 356। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद संविधान में संशोधन कर सकती है? तो अनुच्छेद नंबर तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट में संसद को यह प्रावधान है कि वह संशोधन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का अनुच्छेद 368 किस संबंध में है? तो जैसा अभी जस्ट पहले ही बताए थे, संविधान का संशोधन करने की भारत की संसद की यह विशेष शक्ति है।
अगर संविधान में कुछ गला, गलत लिखा जा चुका है तो उसको सही किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हटाया गया अनुच्छेद 370 भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो जम्मू कश्मीर। ये अभी हाल का ही क्वेश्चन है, इसलिए आप सभी को पता ही होगा। विशेष है इसमें अमित शाह गृह मंत्री के बयान के मुताबिक 370 क्लाउज 1 आज भी लागू है, सिर्फ 370 क्लाउज 2 और क्लाउज 3 को हटाया गया है। नेक्स्ट है 370 एक में प्रावधान के मुताबिक जम्मू और कश्मीर की सरकार से सलाह करके राष्ट्रपति आदेश द्वारा संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों को जम्मू और कश्मीर पर लागू कर सकते हैं। बहुत ही important question. Next question, question number 30, Bharat के संविधान का अनुच्छेद 371 ए किसे असाधारण विशेषाधिकार प्रदान करता है? तो सही जवाब है नागालैंड को। नागालैंड को विशेष अधिकार दिया गया है नागालैंड को। नेक्स्ट क्वेश्चन 31, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? तो अनुच्छेद नंबर 15। इसका अर्थ है कि किसी भी भारतीय नागरिक के साथ हम लोग भेदभाव नहीं कर सकते, कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता। क्वेश्चन नंबर 32, अनुच्छेद 356 का संबंध किससे है? तो पहले क्वेश्चन राष्ट्रपति शासन वाले में हम लोग देख चुके, देख चुके थे कि 356 का संबंध राष्ट्रपति शासन से है, राज्यपाल के माध्यम से राज्यों में। नेक्स्ट क्वेश्चन 33, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों के, राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख है? तो ये चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, इसमें सही जवाब होगा अनुच्छेद नंबर 371, 371। Next question, question number 34, Bharat के संविधान के अनुच्छेद 371 जी में दिए गए विशिष्ट उपबंध किस राज्य से संबंधित है? तो 371 जी मिजोरम से। मिजोरम को भी विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है और मिजोरम के लिए कुछ कानून एक्स्ट्रा है। क्वेश्चन नंबर 35, संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा? यह व्यवस्था अनुच्छेद 350 के अंतर्गत किया गया है। 350, जिसके तहत हर एक राज्यों को हिंदी में यानी मातृभाषा में शिक्षा देना अनिवार्य किया गया। क्वेश्चन नंबर 36, भारत के संविधान का वह कौन सा अनुच्छेद है जिसमें भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का उल्लेख है? तो अनुच्छेद नंबर 148। महालेखा परीक्षक कौन है? तो यह सरकार का सबसे बड़ा क्लर्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 37, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संदर्भित है? तो अनुच्छेद नंबर 51 ए, इसे हम लोग 51 क्लाउज ए कहेंगे।
क्लियर? बहुत सारा इसका एक्सप्लेनेशन हम कर सकते हैं, लेकिन उसको कभी किसी नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आज हम लोग सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 37, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 38, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय, समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? तो अनुच्छेद नंबर 333, 333। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के विदेश नीति से संबंधित है? अनुच्छेद नंबर 51। अनुच्छेद नंबर 51 में विदेश नीति के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है? तो अनुच्छेद नंबर 360, और ये कभी उपयोग होगा भी नहीं क्योंकि 360 में वित्तीय आपात का प्रावधान है। वित्तीय आपात मतलब देश के सारे पैसे का मालिक राष्ट्रपति हो जाएगा तो नेता लोग तो डूब ही जाएगा, इसलिए वो लोग कभी करेगा नहीं। क्वेश्चन नंबर 41, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद नंबर 2। नया राज्य बनाने की जो शक्ति होती है वह संसद के पास होती है और यह अनुच्छेद नंबर 2 में किया गया है। संसद अपने वोटिंग से विशेष विशेष बहुमत से यदि पारित कर देता है तो नए राज्य का निर्माण किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 42, डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है? तो जिसे कि अनुच्छेद, अ, सबसे इंपॉर्टेंट है भारतीय संविधान का, ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है, वह है अनुच्छेद नंबर 32, जिससे कि जो संविधान का जो बेसिक आत्मा कहा जाता है वो उसका उल्लेख है अनुच्छेद नंबर 32 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, हाँ देख लीजिए इसको, अगर दिक्कत है तो देख लीजिए, फिर से उतार लीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क क्वेश्चन में आप इसको 42 नंबर को रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 43, किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है, किस अनुच्छेद में यह वर्णित है, किस अनुच्छेद में यह बताया गया है? जल्दी से आप लोग सोच के बताइए। अनुच्छेद नंबर 169, वेरी गुड, बहुत अच्छा, अनुच्छेद नंबर 169। नेक्स्ट क्वेश्चन 44, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? यानी एससी और एसटी को जो आरक्षण दिया जाता है वह किस अनुच्छेद में इसका प्रावधान है? तो अनुच्छेद नंबर 335।
अनुच्छेद नंबर 335 से एस सी एस टी को विशेष सुविधाएं, सुविधाएं दी गई है। Next question, question number 45, Bharat के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? इसे आप स्टार मार्क क्वेश्चन में रख सकते हैं, बहुत बार पूछा गया है। सही जवाब होगा अनुच्छेद नंबर 44। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपूर्ण भारत के भूभाग में मुक्त रूप से आवागमन करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार है? यानी आप किसी भी देश, देश के किसी भी हिस्से में आप घूम सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान न्याय और मुफ्त कानून, कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है? इसका सही जवाब है अनुच्छेद नंबर 39 क्लाउज ए। इसे आप 39 क भी कह सकते हैं, जो कि आप मुफ्त कानून व्यवस्था, मुफ्त सलाह ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए दिया गया है? तो अनुच्छेद नंबर 3, ये 49, 48 नंबर था, इसके बाद 49। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है? तो इसका सही जवाब है अनुच्छेद नंबर 15। स्टार मार्क क्वेश्चन में आप इसे रख सकते हैं, किसी के साथ भेदभाव, किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन 50, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किया गया है? हमारा चैनल अगर आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, जिससे कि और भी अधिक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। Thank you very much. Thank you.